अगर आपको पता चले कि आप उसके बाद आप असम में Child Marriage प्रिवेंशन को लेके जो हिमंता सरकार है, जो himanta biswa sarma की सरकार है, वो जिस तरह से एक्टिव है, जिस तरह से गिरफ्तारियां हो रही हैं और गिरफ्तारियों पे जो आरोप प्रत्यारोप और तमाम अपने लेवल की जो पॉलिटिक्स हो रही है उस पर हम बातचीत करें। आ, इस कदम को उठाने के पीले, पीछे वजह जो थी वो, और इस कदम को उठाने के पी-, पीछे का जो होमवर्क है सरकार का, वो होमवर्क क्या है और इंप्लीमेंटेशन की मॉडस ऑपरेंडाई क्या है, किन तरीकों से सरकार इसको इंप्लीमेंट कर रही है, कैसे तस्दीक हो रही है, कैसे जांच हो रही है और गिरफ्तारियां, एफआईआर, तमाम चीजों के लिए क्या-क्या पालन, पालन किया जा रहा है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
Please sir.
बिल्कुल। सो पहली बात जो वजह वजह इसलिए है क्योंकि असम के जो हेल्थ इंडिकेटर्स है ये बहुत ही कुछ मामलों में बहुत ही खराब है। व- वजह इसके कि असम में जो अभी के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma वो कई सालों से स्वास्थ्य मंत्री रहे हैं। दो हज़ार चार से शायद उन्होंने हेल्थ मिनिस्टर का जिम्मा संभाला है, जब कांग्रेस के ज़माने में भी वो हेल्थ मिनिस्टर रहा करते थे और अभी भी आ, ये पद संभालने से, मुख्यमंत्री पद संभालने से पहले वो स्वास्थ्य मंत्री ही रहा करते थे। लेकिन बावजूद इसके, और इसकी जो पॉपुलैरिटी, himanta biswa sarma की जो पॉपुलैरिटी हमने देखा है, वो पॉपुलैरिटी की वजह ही है उनके परफॉर्मेंस स्वास्थ्य सेक्टर में, हेल्थ सेक्टर में जो भी परफॉर्मेंस है, बहुत सारे मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल बनाया है, डॉक्टरों के परफॉर्मेंस इंप्रूव करवाया है, तो ऐसे बहुत सारे कदम हैं। लेकिन जहां तक health indicator specially MMR maternal mortality rate और आईएमआर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, ये दोनों पे जब बात आती है तो दोनों में असम के परफॉर्मेंस बहुत ही खराब है, बहुत खराब है। इतना बुरा हाल है कि अगर आपका देखा जाए असम के एमएमआर अभी 195 है एक लाख लाइव बर्थ में, जो देश में सबसे हाईएस्ट है। नेशनल जो एवरेज है वो 97 है। तो उसी तरह अगर आप आईएमआर का बात करेंगे तो असम में 36 है पर थाउजेंड लाइव बर्थ्स में, हालांकि नेशनल एवरेज 28 है। 32% वुमेन, 32% महिला जिनके उम्र 20 और 24 में से थे, ऐसे जो औरत पाए गए हैं उनकी शादी 18 साल होने से पहले हो गए थे। जो, जो नेशनल एवरेज है, जो ऐसे 18 साल से पह-, 18 साल से उम्र के पहले शादी होने वाले 20 और 24 वाले जो जिनके सर्वे किया गया वो है 23%, मतलब असम का 9 परसेंटाइल पॉइंट्स ज्यादा है। उसी तरह अगर आप देखेंगे कि, अ, जो 12% अ, मैरिड वुमेन पाया गया जो 15 और 19 साल के उम्र के बीच में है, जो ऑलरेडी माँ बन चुकी है या प्रेग्नेंट है, वो असम में पाया गया है 12% और नेशनल एवरेज है 7, लगभग दुगना।
हम्म हम्म
तो ये जो, अ, स्थिति है इसकी वजह से himanta biswa sarma सरकार ने सोचा है कि जो Child Marriage है, Child Marriage के खिलाफ एक मुहिम चलाना चाहिए। लेकिन मैं ये इसके साथ और एक पॉलिटिकल वजह भी है, इसको पॉलिटिकल भी माना जाएगा और डेमोग्राफिक भी माना जाएगा।
जी।
अगर असम के टीएफआर जो टोटल फर्टिलिटी रेट का देखा जाए तो असम का एवरेज है 1.9, जो नेशनल एवरेज 2 से कम है, मार्जिनली कम है, लेकिन कम है।
हम्म। जी।
लेकिन वही टीएफआर अगर असम के मुस्लिम महिलाओं के साथ देखा जाए वो 2.4 है, तो देश में एक मतलब वन ऑफ द हाईएस्ट है जो।
हम्म।
तो ये जो टीएफआर है पहले 2005-6 में 3.6 से गिर के 2.4 हुआ है, कम हुआ है, कम हो रहा है। लेकिन साथ में ये समस्या है कि जो मैंने पॉलिटिकल बात कहा है, असम में आपको पता है इमिग्रेशन एक बहुत बड़ी मुद्दा है और जो बीजेपी सरकार आने के बाद एक हिंदू मुस्लिम इशू बन चुका है वो, क्योंकि जो भी बांग्लादेश से ज़्यादातर इमिग्रेंट है वो मुस्लिम लोग हैं।
हम्म।
असम के लोगों के समस्या इसलिए नहीं था कि ये लोग मुसलमान धर्मावलंबी है या इस्लाम को मानते हैं, इसलिए था क्योंकि वो बांग्लादेश से आए हैं। अब इनको थोड़ा सा बीजेपी सरकार ने इसमें एक रिलीजियस एंगल भी डाल दिया है। और अभी असम के जो पॉपुलेशन है उनमें से 34%, 2001 के हिसाब से 34% मुस्लिम पॉपुलेशन है।
हम्म।
और ये जो 1971 और 1991 के बीच में अगर आप असम के ग्रोथ रेट को देखेंगे, मुसलमान की ग्रोथ रेट 1971 के जिक्र मैंने इसलिए किया कि उसी समय वो इंडो बांग्ला वो जो लिबरेशन हुआ था।
हम्म। जी, लिबरेशन हुआ था जी।
हाँ, तो 1971 में और 1991 के बीच में जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो इस्लाम मुस्लिम लोगों का है 77.42% और हिंदू लोगों का है 41.89%।
हम्म। ओके।
जो ये अंतर है, जो नेशनल हिंदू ग्रोथ रेट है उससे कम है, और नेशनल जो मुस्लिम ग्रोथ रेट है, अगर नेशनल इसी दौरान अगर नेशनल मुस्लिम ग्रोथ रेट देखा जाए तो सिर्फ 55% है, 55% है, और यहाँ पे 77 है।
हम्म। हम्म।
और उसी तरह हिंदू ग्रोथ रेट यहाँ पे 41 है, 42 मान के चल सकते हैं, और नेशनल है ये 48।
हम्म।
तो आप देख रहे हैं कि हिंदू की ग्रोथ रेट यहाँ पे नेशनल एवरेज से कम है और मुसलमानों की ग्रोथ रेट नेशनल एवरेज से भी कई गुना ज्यादा है। तो इसके वजह से एक लोगों के मन में डेमोग्राफिक एक शंका है जो हिंदू धर्मावलंबी लोग हैं। मैं एक और छोटा सा उदाहरण,
मैं कौशिक जी आपको यहाँ पे थोड़ा सा टोकना चाहूँगा, क्योंकि जिस अगर हम डेटा की बात कर रहे हैं तो ये जो नैरेटिव है, जो कि मुझे याद है कि जब एनआरसी की एनआरसी अपने धीरे धीरे अमली जामे में आ रहा था असम में, आज से करीब मैं पाँच सात साल पहले की बात कर रहा हूँ, चार पाँच साल पहले की, तो उस समय मैं Lallantop में नहीं था, लेकिन मैं उस समय असम घूमने गया था।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
और उस समय बीजेपी और तमाम क्षेत्रीय दलों की ये आ, उन्होंने भरोसा के लोगों को ये भरोसा दिलाया था अपने कैंपेन्स की मदद से भी, कई लोग बताते थे उस समय, मुझे ध्यान है कि इस इस इंस्टेबिलिटी से दिक्कत हो सकती है मूल असमिया लोगों को, जो मुसलमानों का इन्फिल्ट्रेशन है कथित तौर पे बांग्लादेश से, या बांग्ला भाषी मुसलमान जो हैं वो सीधे सीधे ये नहीं कहते थे कि बांग्लादेश से आके लोग आपकी आपकी आपका सब कुछ छीन रहे हैं, वो ये कहते थे कि नहीं बंगाली बोलने वाले मुसलमान, ये दिक्कत हो रही है उनके साथ।
हम्म। जी जी। हम्म। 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 हम्म।
मतलब एक एक क्लेवर डिवाइड वहां देखने को मिलता था, आप भी जानते होंगे सर, ये एक क्लेवर किस्म का डिवाइड मिलता था।
ये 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 डिवाइड जो है ना, ये नहीं, आप हम्म।
और लेकिन जब हम आंकड़े की बात कर रहे हैं तो आंकड़े में मुसल मुस्लिम प्रजनन दर जो है उसमें तो ओवरऑल पिछले चौदह सालों के मामले थोड़ी उसमें डिक्लाइन देखा गया है। तो क्या,
डिक्लाइन आप नहीं नहीं सुनिए, जो डिक्लाइन की बात आप कह रहे हैं, जो आप कहोगे कि फर्टिलिटी रेट जो है 3.6 से नीचे गिर के 2.4 हुआ है, ठीक है, वो डिक्लाइन हुआ है, लेकिन अभी भी वो डिक्लाइन के बाद भी वो हिंदू ग्रोथ रेट से ज्यादा है।
हाँ प्लीज, हाँ जी, कंपैरेटिवली ज्यादा है।
और इसी वजह से क्योंकि बहुत अलार्मिंगली उनके पॉपुलेशन बढ़ रहे हैं, जैसे 34% हो गया, तो उससे पहले 29% था, 29 से 34 हो गया। और अगर 2021 में जो सेंसस होना था वो जब होगा तो पता चलेगा कि 40 क्रॉस कर गए हैं। तो ये इसीलिए जो नेटिव असमीज है, हिंदू हो, अ, कोई और धर्म के हो, असमी स्पीकिंग हो, कोई और भाषा बोलने वाले हो, इनके मन में एक शंका है कि जो डेमोग्राफिक ये जो इम्प्लोशन हो रहा है या बढ़ोतरी हो रहा है। मैं आपको एक एग्जांपल देने वाला था, एक डिस्ट्रिक्ट है धुबरी, जिसके जिक्र आपने किया है।
जी।
अब धुबरी के पॉपुलेशन अस्सी प्रतिशत अभी के समय में मुसलमान लोग हैं। इससे पहले अगर पुराने इतिहास में जाएंगे तो धुबरी के पॉपुलेशन लगभग समानता पे थे और उससे भी पहले जाएंगे तो हिंदू पॉपुलेशन ज्यादा थे। खैर वो एक अलग बात है। लेकिन 2001 और 2011 के बीच में जो डिकेडल ग्रोथ रेट है धुबरी के है 24 प्रतिशत, ट्वेंटी फोर परसेंट, गौर से सुनिएगा। और उनके बगल में ही है, धुबरी के बगल में ही एक डिस्ट्रिक्ट है कोकराझार, और कोकराझार के जो डिकेडल ग्रोथ रेट है जिसमें ज्यादातर बोडो ट्राइब रहते हैं और भी बाकी लोग भी रहते हैं, उसमें मुस्लिम लोग भी है, असमी स्पीकिंग भी है, अलग अलग ट्राइब के भी लोग हैं, लेकिन उस डिस्ट्रिक्ट के डिकेडल ग्रोथ रेट है फाइव परसेंट, पांच प्रतिशत।
कोकराझार जी,
तो ये जो एकदम नेबर है, बॉर्डरिंग ईच अदर, सो ये जो एडजेसेंट डिस्ट्रिक्ट में ये हालत है, इसके वजह से एक संतुलन में समस्या आ रही है। अब ये तो हो गया लोगों की बात। अब बीजेपी ने इस बात को अहम लिया है और बीजेपी को ये जानकारी है कि जिस स्टेट में 40 परसेंट, अभी 34 है और एक्चुअल में शायद ये 40 परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है, वहां पे बीजेपी को हमेशा दिक्कत होंगे। तो ये लॉन्ग टर्म प्लान भी है कि अगर ये Child Marriage रोक के जो एक महिला के फर्टिलिटी रेट है उसमें लगाम लगाया जा सकता है, तो आगे जाके उनको बीजेपी को एक डेमोग्राफिक फायदा होगा।
हम्म। हाँ।
himanta biswa sarma का ये लॉन्ग टर्म प्लान है और इससे दो फायदे होंगे। एक तो ये
एक तो नैरेटिव का भी फायदा होगा ही इसमें।
एक तो, जी, एक तो उनके पॉपुलेशन को ये कंट्रोल कर पाएंगे। दूसरी जो हिंदू पॉपुलेशन है, असमीज पॉपुलेशन है, जो नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन है, नॉन मुस्लिम एग्जैक्टली नहीं होगा, नॉन बांग्लादेशी इमिग्रेंट पॉपुलेशन है, उनको ये ये सुन के अच्छा लगेगा कि ये सरकार कुछ ऐसा कर रही है जिसके वजह से हमारी जो डेमोग्राफी है, हमारी कल्चर और इसको शंका नहीं है। तो एक तीर से वो तीन निशाना साध रहे हैं कि आईएमआर एमएमआर के जो गिरावट है और जो है उसमें उन्नति हो, और साथ में मुस्लिम लोगों की, मुस्लिम जब बोला जाता है ये बहुत ध्यान से आपको समझाना पड़ेगा कि असम में दो किस्म के मुस्लिम हैं, एक मुस्लिम ऑफ इमिग्रेंट ओरिजिन और एक इंडिजीनियस मुस्लिम जो असमीज स्पीकिंग मुस्लिम होते हैं, और जो इमिग्रेंट ओरिजिन पे होते हैं उनके मातृभाषा बांग्ला बंगाली होते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
हालांकि उनमें भी ज्यादातर लोग, एक large section of them Assamese बोल सकते हैं और असमीज मीडियम स्कूल में ही पढ़ाई करते हैं, वो एक और अलग मुद्दा है।
हम्म।
लेकिन जो डेमोग्राफिक डिवाइड है और एथनिक टेंशन है या रिलीजियस टेंशन है, अब इसको रिलीजियस बना दिया गया था, पहले ये एथनिक टेंशन था क्योंकि असमीज स्पीकिंग लोगों को, ये और एक इतिहास में कहानी है कि असमीज स्पीकिंग लोगों को जो बंगाली स्पीकिंग लोग हैं उनसे काफी दिक्कतें हैं, क्योंकि 1836 में बंगाली इंपोज किया गया था, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो बंगाली स्पीकिंग लोग हिंदू है या मुस्लिम है।
जी। हम्म।
तो ये जो बांग्लादेश से इमिग्रेशन का सबसे बड़ा खतरा असमीज महसूस करते हैं वो इसी वजह से कि उनके लैंग्वेज पे खतरा हो सकता है, उनके कल्चर पे खतरा हो सकता है।
हम्म।
इन सब इस टेंशन को इस टेंशन को बीजेपी और ये himanta biswa sarma सरकार इस कदम से, और ऐसे बहुत सारे और कदम उठाए हैं, आपको पता ही है, इस कदम से इस टेंशन की जो नैरेटिव है इसके भरपूर फायदा उठाने की कोशिश हो रही है। और साथ में जो जेन्युइन वजह है एमएमआर और आईएमआर की सुधार की बहुत जरूरत है, और ये डेटा कहते हैं Child Marriage इसलिए रोकना चाहिए।
हाँ।
अब आते हैं, आप पूछ रहे थे मुझे इंप्लीमेंटेशन के बारे में, मोडस ऑपरेंडाई क्या है असम सरकार के, अगर himanta biswa sarma सरकार के देखेंगे 2021 से, ये पुलिस फोर्स को कोई भी चीज इंप्लीमेंट करने में बहुत
एकदम। मोडस ऑपरेंडाई के बारे में।
Free hand.
बहुत सक्रिय भूमिका निभाने के लिए उकसाते हैं।
ओके।
तो ड्रग्स से लेके जहाँ पे पुलिस की रोल है ही, लेकिन ड्रग्स के समस्या भी एक लॉन्ग टर्म है, जो एक सोशल चेंज आने की जरूरत है उन सबके साथ साथ। लेकिन पुलिस की जो भूमिका है, पुलिस को जिस तरीके से himanta biswa sarma यूटिलाइज करते हैं, बहुत सामने रख के करते हैं, तो इसी तरह यहाँ पे भी पुलिस को सामने रख दिया गया। हालांकि Child Marriage सिर्फ पुलिस खत्म नहीं कर सकते, इसके लिए एक मानसिक चेंजेस की जरूरत है, सोशल चेंजेस की जरूरत है, एनजीओज की सपोर्ट की जरूरत है। लेकिन अभी का जो मकसद है, जो अरेस्ट हो रहे हैं, हस्बैंड को अरेस्ट कर रहे हैं, पिताजी को अरेस्ट कर रहे हैं, कोई प्रीस्ट या कोई काजी इनको अरेस्ट कर रहे हैं, या कोई भी इन सब में इन्वॉल्व, जहां पे भी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट पाया जाता है उनको अरेस्ट कर रहे हैं। लेकिन मुद्दा यह है कि इन अरेस्ट से एक बात होता है कि खौफ पैदा हो गया है कि आगे जाके कोई नहीं करेंगे, लेकिन इनकी कितनी जरूरत थी और कहाँ कितना सूझबूझ के साथ अरेस्ट होना चाहिए था।